जब भी बारिश होती है घर में सभी पकोड़े खाने की मांग करने लगते हैं, बट वही प्याज का पकोड़ा, आलू का पकोड़ा बार बार नहीं खाना चाहते। तो आज मैंने एकदम झटपट से बनने वाला क्रिस्पी, चटपटा और Tasty Pakoda बनाया था, जिसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। ये पकोड़ा टेस्टी होने के साथ साथ बहुत हेल्दी भी है, क्योंकि ये सोयाबीन से बना हुआ है और जो सोयाबीन खाना पसंद नहीं भी करते वो भी इसे मांग मांग करके खाएंगे, इतना ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। तो चलिए आज की इस रेसिपी को शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। इस चटपटे पकोड़े को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है, तीन से चार कप। उसमें मैंने डाल दिया हाफ टेबल स्पून नमक। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे सोयाबीन। तो ये जो थोड़े बड़े वाले सोयाबीन आते हैं उसका मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। तो यहाँ पे टोटल मैं डेढ़ कप सोयाबीन ले रही हूँ, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जितने भी आपको पकोड़े बनाने हैं। तो डेढ़ कप मैंने यहाँ पे सोयाबीन डाल दी है। अच्छे से इसे एक बार मिला देंगे और मिक्स करने के बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। उतनी देर में सोयाबीन जो है ना अच्छी तरीके से पक करके तैयार हो जाते हैं। तो देख सकते हैं बढ़िया से मैंने इसे मिला लिया। अब हम इसे पकने देते हैं। तो पाँच मिनट यहाँ पे हो चुके हैं। आप देख सकते हैं सोयाबीन जो है अच्छी तरीके से फूल चुका है, बढ़िया से पक गया है। साथ ही इसका जो साइज़ है ना वो भी डबल हो गया है। एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट से हमारे सोयाबीन जो है वो बन चुके हैं। तो इसको इस तरीके से हम निकाल लेंगे। आप चाहें तो इसे छान करके भी निकाल सकते हैं। तो सोयाबीन को निकालने के बाद इस तरीके से मैं एक बड़े वाले छन्नी में रख रही हूँ, क्योंकि इसके ऊपर हम डालेंगे थोड़ा सा ठंडा पानी ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। तो पूरे सोयाबीन को निकालने के बाद हम इसमें एक से डेढ़ गिलास ये ठंडा पानी डाल देंगे। ऐसा करने से क्या होगा, आपकी जो सोयाबीन है ना वो बहुत जल्दी से ठंडे हो जाएंगे। आप चाहें तो इसे पंखे के नीचे भी रख सकते हैं। तो जब सोयाबीन पूरी तरीके से ठंडा हो जाएगा तो हाथों पे सोयाबीन को लेकर के इस तरीके से हल्का सा स्क्वीज़ करके इसका पानी हमें निकाल देना है। बहुत ज़्यादा जोर से आपको नहीं दबाना है, नहीं तो ये टूटने लग जाएंगे। हल्के हाथों से दबा करके इसका पूरा पानी आपको निकाल लेना है। बस ध्यान रखना है कि पानी जो है वो अच्छी तरीके से निकल जाए। आपके सोयाबीन में पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, नहीं तो जब आप इसे पकोड़े बनाएंगे ना तो सारे पकोड़े ख़राब हो जाएंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं मैंने अच्छी तरीके से इसका पानी निकाला है, बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं निकल रहा है। तो चलिए सोयाबीन एकदम रेडी हो चुका है। अब इसे एक मिक्सिंग बाउल में हम ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून हल्दी का पाउडर, एक टीस्पून हम यहाँ पे डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर, और यहाँ पर मैंने कश्मीरी लाल मिर्च के पाउडर का यूज़ किया है ताकि इसमें बढ़िया सा कलर आ जाए। हाफ टी स्पून हम इसमें डाल देंगे धनिया का पाउडर, हाफ टी स्पून डाल देंगे गरम मसाला और हाफ टी स्पून हम यहाँ पे डाल देंगे जीरे का पाउडर। हाफ टी स्पून हम इसमें नमक डाल देंगे। साथ ही हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती। अब इन सारे मसालों को अच्छी तरीके से हम मिला लेंगे ताकि सोयाबीन में सारे मसाले बढ़िया से कोट हो जाएं और एकदम बढ़िया सा इसमें टेस्ट आने लगे। तो देख सकते हैं सारे मसालों को मैंने सोयाबीन के साथ अच्छी तरीके से मिला लिया है। कितना सुंदर ये कलरफुल दिखाई दे रहा है। पानी वगैरह आपको बिल्कुल भी इसमें यूज़ नहीं करना है। सोयाबीन में जो थोड़ी बहुत नमी होती है ना उससे सारे मसाले बढ़िया से मिक्स हो जाते हैं। अब हम यहाँ पे डाल देंगे एक चौथाई कप दही, एक चौथाई कप डाल देंगे मैदा और इसे थोड़ा सा क्रंची बनाने के लिए हम यहाँ पे डाल देंगे एक चौथाई कप कॉर्नफ्लावर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा चावल का आटा भी डाल सकते हैं। एक टीस्पून हम इसमें डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से हम मिला लेंगे।
ताकि सोयाबीन में सारे मसाले जो हैं वो अच्छी तरीके से कोट हो जाएँ और हमारा जो पकौड़ा है एकदम क्रिस्पी, क्रंची और टेस्टी बन करके तैयार हो। तो ये देखिए मसाले मैंने यहाँ पे बढ़िया से मिक्स कर लिए हैं, बिल्कुल इसी तरीके से आपको मिला लेना है। अब एक कढ़ाई में हम ऑयल गर्म होने के लिए रख देंगे। जैसे ही ऑयल बढ़िया तरीके से गर्म हो जाएगा हम इसमें एक एक करके ये सोयाबीन के पीसेस डाल देंगे। हाथों से थोड़ा सा अलग अलग करके एक एक पीस आप इसमें डालते जाइएगा। वैसे बहुत ज़्यादा नहीं चिपकते और अगर थोड़े बहुत चिपक भी गए तो वो फ्राई करते करते निकल जाते हैं। और खूब सारे पीसेस आप इसमें डाल सकते हैं जितनी आपकी कढ़ाई में आते हैं। ऐसा नहीं कि आपको थोड़े से पीसेस डाल के ही तलने हैं, जितने आ सकते हैं उतने आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो देख सकते हैं खूब सारे पीसेस मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं। अब इसे बढ़िया से हम फ्राई होने देंगे। खूब सारे अभी बबल्स हैं तो हम इसे टच नहीं करेंगे क्योंकि मसाले भी हमारे गीले हैं। तो जब ये थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा तो छोटा वाला स्पून लेकर इस तरीके से हम इसे चलाते जाएंगे ताकि ये चारों तरफ से बढ़िया से गोल्डन ब्राउन तरीके से फ्राई हो जाए और एकदम बढ़िया से क्रिस्पी भी हो जाए। तो फ्लेम को आपको यहाँ पे मीडियम रखना है और लगभग चार से पाँच मिनट आप इसे पकाएंगे ना तो एकदम क्रिस्पी ये बन करके तैयार हो जाता है। ये देखिए आप देख सकते हैं बिल्कुल भी एक दूसरे के साथ चिपके नहीं है और एकदम क्रिस्पी क्रंची ये बन करके तैयार हो गए हैं। जब ये पूरे फ्राई हो जाएंगे ना तो आपको कढ़ाई में एक अलग से क्रिस्पी वाली वो आवाज़ सुनाई देने लगेगी। तो चलिए इन सारे पकौड़ों को निकाल लेते हैं और आप इसे किसी किचन टॉवेल या फिर टिश्यू पेपर पे निकालिएगा ताकि जो भी इसमें एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। अब बाकी के बचे हुए पकौड़ों को भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। बस आपको ध्यान देना है कि फ्लेम को मीडियम करके इसे चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई करना है। और अगर आपके पकौड़ों का जो पेस्ट है वो थोड़ा सा गीला हो जाता है तो आप उसमें एक दो चम्मच मैदा एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं, तो आपके जो पकौड़े हैं बहुत ही क्रिस्पी क्रंची बन करके तैयार होंगे। और इन पकौड़ों को आप गर्मा गर्म सर्व कीजिए, चाहे तो आप इसे टोमेटो केचप के साथ, धनिया टमाटर की चटनी के साथ या फिर हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और चाय के साथ तो इन पकौड़ों का मज़ा ही आ जाता है खा करके। और बहुत ही कम मेहनत में खूब सारे हमारे पकौड़े बन करके तैयार हो जाते हैं। साथ ही ये हेल्दी भी होते हैं, तो आप इन्हें बच्चों को भी खिला सकते हैं क्योंकि हमने इसमें मिर्च वगैरह का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। तो बारिश के इस मौसम में आप भी इस चटपटे क्रिस्पी पकौड़ों का मज़ा लीजिए। और अगर आपको आज की रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।